वीडियो गेम के एक छोटे से फीचर का यूज़ करके एक बंदे ने 2 लाग करोड की कमपनी बनाई लेकिन कैसे? आई यह जांदे टीवर्ट बटरफिल्ज नाम के इस बंदे ने 2002 में नेवर एंडिंग नाम का एक गेम बनाया था उसका गेम तो बुरी दर से फ्लॉप हुआ लेकिन उसने गेम के फोटो शेरिंग फीचर को लेकर एक नई कमपनी बनाई जिसका नाम था फ्लिकर जल्द ही फ्लिकर फेमस हुआ और याहू ने इसे 20 मिलियन डॉलर्स में खरीद भी लिया इसके बाद अपने स्टुवर्ट भाई ने ग्लिच नाम का एक और गेम बनाया जो वापस फेल हो गया लेकिन स्टुवर्ट ने इस गेम के भी एक चोटे से चैटिंग फीचर से एक और नई कमपनी बनाई जिसका नाम था Slack जिसमें अलग-अलग कमपनी अपनी डेली रिपोर्टिंग्स, डिस्कुशन्स, मीटिंग्स सब कुछ हैंडल कर सकती थी और इसी वज़े से Slack को 2021 में Salesforce ने 27 बिलियन डॉलर्स में अक्वायर किया यह इतना पावरफुल डूल है कि 77% Fortune 100 companies अपने management के लिए Slack ही यूज करती है सब्सक्राइब करो ऐसी और interesting stories के लिए